जस्टिस कीदाँ छे सुशियल, एक़णोगिक एंड पॉलिटिकल तो ये बंदारणों कया कया प्रुविजन मां इनो उल्लेख ठहेलों छे चर्चा करों तो पेली वस्तु तो तुँँँट जस्टिस नी वाद ठहेली छे सोशियल, एकोनोमिक, पोलिटिकल धरेक जस्टिस ना थ्रण बे पहलू छे पोजिटिव आस्पेक्ट, नेगेटिव आस्पेक्ट तो नेगेटिव आस्पेक्ट एटले सुँँ लेक ओफ डिस्क्रिमिनेशन के मानिलो सोशियल जस्टिस होई तो समाजना कोईपण वर्ग ने पोतानो विकास करवामा कोई अडचन आवी जोई या नही औने पोजिटिव आस्पेक्ट एटले सुँ तेने पोतानो विकास करवानी पूर्ती तक मडवी जोई एकोलेटि अफ उपर्चुनेटि तो सोशियल जस्टिस मा पेलो जे नेगेटिव आस्पेक्ट कीदो आपड़े कोई अडचन आवी जोई या नही कोई डिस्क्रिमिनेशन नो धावी जोई एना आर्टिकल्स छे मुडबुत अदिकार मा पंदर सोड जे लखेला छे के भारत ना कोई पंड नागरीक ने फक्त तेना संप्रदाई जाती लिंग अत्वा जन्मना स्थड़ना आदारे बेदबाव थाई शक्षे नै जाहेर रोजगार मा आकारणों थी कोई बेदबाव थाई शक्षे नै सत्तर छे असप्रुष्यता नो प्रतिशेद असप्रुष्यता अपराद दंडनी अपराद कहिरो छे अंटच्याबिलेटी अबोलिशन अफ अंटच्याबिलेटी अडर मोचे किचा वोनी नाभूदी पेलू हाई क्लास, एलीट क्लास अने साधारन मांच्षो वच्चे एक अंग्रेज वेपल डिवाइड कहिरो तू तो ए पन खतम छे डिरेक्टिव प्रिंसिबल्ज ऑफ स्टेट पॉलिशी एटले के राजनीती ना मार्कदर्शक सिद्धान्तों मां अमुक आर्टिकल जापेला छे जे मां एक तो आर्टिकल थर्टी एट छे एमां आत्रण प्रकार ना नियाईनी बात थेली छे पच्ची आर्टिकल थर्टी नाइन मां किदू छे पुरुषन स्तरी वच्चे समान कामनू समान वेतन इक्वल पे फोर इक्वल वर्क थर्टी नाइन एमा की देलू छे दरेकने फ्री लीगल एड मडवी जोई है मफथ कानूनी सहाईता मेडवानी जोगवाई करसे सरकार दरेक व्यक्ति माटे तो अपड़े तो अजमल कसावने पड़ मफथ कानूनी सहाई आपे लीचे केमेरा मा पकड़ायो तो के गोडी बारी करतो तो अने मांसोने माई राट छे चाता ही एक लीगल प्रोसेस पूरी करी अने सजा आपे लीचे आपड़े रूल आफ लोम आमानी आची है अने नियाई तंत्र, नीश्वत तंत्र ता अने बदाने खुब आपड़े प्राधान्य आपे ची है अनुचे देखताली समा राइट टू एजुकेशन नी जोगवाई करसे सरकारे भी जोगवाई चे बिजु, आने रिलेटेड अमुख योजनाओ सरकार बार पाड़ती होई जेमके समाजीक उत्थान माटे नी गणी बदी योजनाओ सरकारे बनावेली चे कोई एक स्पेसिफिक समाजीक ग्रूप माटे बनावेली होई तो एने कई शको पोजिटिव आस्पेक्ट ओफ सोशियल जस्टिस ए सेना माटे चे सोशियल जस्टिस माटे जेमके वन बंदू कली आनि योजनाओ फक्त स्ट लोकों माटे जे ट्राइबल लोकों माटे स्टेंड अप इंडिया करी नेक योजना बार पाईडी चे सरकारे ए चे स्सी एस्टि आने महीला व्यापारियों माटे उजवला योजना चे महीलाओ माटे प्रदान मंत्री आवास योजना चे गरीबों माटे तो कई शको तमे एविजरी ते एकोनोमिक जस्टिस मा बे पहलू चे अगेन एक तो नो मोनोपोली भारत मा इजारा शाही नी चूट न थी दिस्क्रिमिनेशन नो थाई शाके एटले गरीब मानस पन अमीर बनी शाके अमीर पोता नी अमीरी नो उप्योग करीने चमने अमीर बनता अटकावी नो शाके तो एना माटे काईगो बने लो चे MRTP Act Monopolis and Restrictive Trade Policies Act अने एना माटे कमिशन भाईनू चे CCI Competition Commission Commission of India प्रिए गनीवदी भारतसरकार नी योजना हो होई चे अर्थीक विकास माटे जह योजना था एक शको तमें पार्ट आफ एकोनोमिक जस्टिस जह प्रिहम बल माई एकोनोमिक जस्टिस नी वाद करी चे एना आमली करन माटे चे Startup India मुद्रा योजना स्टार्टप इंडिया जे नवा एंटर्विनर्ज ने नवा व्यापारियों ने टेक्स फ्री सिस्टम आपे छे तो एलोको वदारे प्रगती करे अने साइब यूनिकॉन स्टार्टप मा यूनिकॉन एटले एक बिलियन डॉलर सो करोड डॉलर जेनी वेलिवेशन थाई जाई एने केवा यूनिकॉन स्टार्टप तो एमा आपड़े अत्यारे चाइना ने पचाड़ी दी दुछे अमेरिका पछी सेकेंड डरेंका भी गयो बर नो यूनिकॉन स्टार्टप मा तो एटला वदारे भारतियों सशक्त थाया दुनिया मा मुकाबलो करवा एटलू रोजगार वाई दू मुद्रा योजना छे एकदम सुक्ष्म उद्योगों माटे डाइरेक्ट बेनेफिट ट्रांसफर आपपानू चालू कहीरू सरकारे तमारी सबसीडी ने बदू जे पैसा होई जेमक्या कोरोना ना टाइमें पण मुक पैसा ट्रांसफर कही राता तो एक डाइरेक्ट तमारा खाता माँ जमा थाई अन एना माटे जंदन योजना थी खाता खोलाई वाता तो पेले वचेट या ओजे पैसा लाई जाता था एक डाइरेक्ट जमा थाई तरी जो जे पोलिटिकल जस्टिस तो दर एक पोलिटिकल जस्टिस ना बे पहलू छे एक तमें वोट आपी शको एक इलेक्शन लड़ी शको पन आ फंडामेंटल राइट नसी आ लीगल राइट चे काईदा की अधिकार चे लीगल राइट अटले सु ओई काईदा थी मड़ो जे काईदा थी रद थाई शके तो फंडामेंटल राइट ओए बंदा रणे आ पहलो छे तो कोई काईदो इवो बनावी नाखे कोई सरकार के जे फंडामेंटल राइट्स मां मुडबूत अधिकार मां गटाडो करतो होई तो एक काईदो रद थाई शक तो पाच्छो आवे हूँ थोड़ी जरूरी छे तो में एनी पाच्छड एक पाच्छड बब्बे कॉंस्टेबल मुखलो पोट अपावा तो प्रैक्टिकली पोसिबल ना थी आपने पॉलीस फोर्स नी तीवर अच्छत होई अने फेजिजमा इलेक्शन एटले करावे जे तो में ध्यान दे जो किया रहे लोकसभा ना इलेक्शन होई तो साथ फेजमा उप जेबाश स्टेट ना इलेक्शन होई मोटू राज्यो चे साथ फेजमा इलेक्शन धाई सुकाम अपड़े CRPF नी जे टुकडी आवे ने वाराफरती एक एक जगी आये डिपलोई करें तो एटला माटे आटला बदा फेजिजमा इलेक्शन अच्छत जोई छे वेमा वाबदा जेल माचे लोको पाच्छड बब्बे पोलीस वड़ा मोखलवा अने तमें क्यों के जेल नी अंदर जमारा माटे बूत खोल सु एटला सरा करम करिन न थाईवा के राजा तारो वोटिंग न अधिकार नहीं जये चिन्ता करमातू ओके तो एटला माटे नेके वाई जे लीगल राइट तो पोलिटिकल जस्टिस आपेलू छे आपड़े ओगणी सो पच्चास म अगर अन्य दर एक ने वोट अपपानो अधिकारा पी जो अन्य साइब गर्वकर जो तमारा देशनी सिस्टम उपर के अमेरिका आजाद थाईव सत्तर सो चोतेर माँ पन महीलाओने वोटिंग राइट आईपो छे इलो कोए 1920 पच्छी एटले आजाद दीना लगबक 200 वर् अन्य ब्लेक लोको ने वोटिंग राइट आईपो छे इलो को ए 1968 पच्छी आन्य जे रश्टपती ए ब्लेक लोको ने वोटिंग राइट आईपो तो एन्मारी नाई खाता तो भारत आजाद थाई गयू भारत ये बद्दा ने ओगणी सो पच्छास मां आपड़े अन्य एक आपड़ा देश मां बहुं मोटी जय अमेरिका ब्रिगेट छे जय अमेरिका जय करी हाचु जोई तो इलोको ने तो खास काउजू के अड़ी सो वरश्णी आजादी मां एक महीला राष्टपती न थी आपी जहिखा जैरे आपड़े महीला राष्टपती आपी द एक गुलामी नो कालखंड आवी गयो अने गरीब ही बहु आवी गई तो गरीब ही मांसो जैना पोता ना रियल केरेक्टर्स गणी वख़त नो डिस्पले करी शक्या गणी वख़त एवा एवा काम करना खेके तामने ओडखाई नी तो थाई जासे बदू बराबर झाल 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 झाल